हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप लोग बहुत अच्छे से होंगे। फ्रेंड्स, आप ये हेयर कटिंग देख सकते हैं, इनका कितना खूबसूरत हेयर कटिंग लग रहा है, इतना स्टेप लग रहा है, बहुत सारे स्टेप भी लग रहे हैं और काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। आप खुद देखिए ये कितना खूबसूरत लग रहा है। तो मैं ये वीडियो मैं ये ऐसा कटिंग करके मैं दिखाऊंगी, आप पूरा वीडियो last तक देखिए तो आप भी घर बैठे आसानी से सीख सकते हैं। और ये देख सकते हैं इनका कर्ली हेयर है और ये हेयर मुझे बहुत पसंद है। इसमें स्टेप कटिंग फ्रेंड्स बहुत ही खूबसूरत आता है और इनका बाल मुझे बहुत ही प्यारा लगता है। इन पे जो मैं एडवांस कटिंग करती हूँ ये इतना खूबसूरत लुक क्रिएट होता है। आप खुद देखे होंगे कटिंग कि कितना खूबसूरत मतलब दिख रहा था। तो इसलिए मैं इनका वीडियो मैं बना ली हूँ और इनको फेस बिल्कुल नहीं दिखाना था। इनका बाल इतना खूबसूरत लगता है कि मैं वीडियो मैं सोची बना लेती हूँ, बहुत ही खूबसूरत। मैं पिछला बार भी मैं इनका वीडियो बनाई थी लेकिन मैं डाल नहीं पाई थी क्योंकि हो जाता है, बहुत सारे काम हो जाते हैं, बहुत सारे वीडियो वीडियो हो जाते हैं जिसके वजह से बन नहीं पाता है, कुछ वीडियो को डिलीट करना पड़ जाता है। तो फ्रेंड्स, इस बार मैं सोची थी इनका हेयर का वीडियो मैं ज़रूर डालूंगी क्योंकि इनका हेयर मुझे बहुत पसंद है। फ्रेंड्स, बहुत ऐसे बालों हैं ना जिसमें सारे कटिंग नहीं जाते हैं, स्ट्रेट कटिंग में कुछ और कटिंग रहता है और ये जो कर्ली हेयर में अलग कटिंग रहता है, फेस के अकॉर्डिंग भी कटिंग करना पड़ता है फ्रेंड्स। तो वो देखना पड़ता है किसमें कैसा आ, कटिंग जाएगा, किसके चेहरे पे कैसा सूट करेगा, किसके बालों में कैसा सूट करेगा, वो सारे देख करके ही कटिंग करना पड़ता है। तो फ्रेंड्स, आप आप पूरा देखिए वीडियो, तो आप last तक देखिएगा तो आप ज़रूर सीख सकते हैं और घर बैठे आसानी से सीख सकते हैं। आपको कहीं भी पार्लर जाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगा, बस देखना है हमारे वीडियो को, अपने घर में किसी का भी कटिंग करना है, प्रैक्टिस करना है। तो फ्रेंड्स देख लीजिए, इनका हेयर वॉश मैं कर ली थी और अच्छे से हेयर वॉश करने के बाद फिर आगे में मैं वो आगे जो होता है फ्रंट में आप देखे होंगे मैं एक सेक्शन निकाली हूँ और फिर ईयर टू ईयर में निकाली हूँ। और फिर ये देख सकते हैं ये दूसरा सेक्शन है। और फ्रेंड्स अच्छे से कॉम करना है और अच्छे से सेक्शन निकालना है। तो आप देख सकते हैं मैं टेलकॉम कॉम से अच्छे से उसको वहाँ से लेकर ईयर से लेकर दूसरे ईयर तक मैं ले जा रही हूँ और अच्छे से लाइनिंग क्रिएट हो जा रहा है और उसको अच्छे से उसको क्लिप से अटैच कर देना है, ठीक है। उसके बाद आप देख सकते हैं एक दो तीन चार सेक्शन हो गया, आगे में दो और पीछे में दो। तो फ्रेंड्स इनका बहुत हल्का बाल था, ज़्यादा ग्रोथ नहीं था, इसी में मुझे बाउंसी लुक देना था और स्टेप बिल्कुल चाहिए था और अच्छा भी दिखना चाहिए था, तो पतला ही हेयर है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि मैं नीचे से इनसे मैं पूछ ली थी जितना इनको कटवाना था तो उतना मैं काट ली हूँ, नीचे से हाफ इंची ही काटी हूँ, उनको लॉन्ग में जितना लॉन्ग है उतने में उनको चाहिए था। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स नीचे का हाफ इंच काट ली हूँ, फिर नीचे से ये मैं सेक्शन निकाली हूँ, उसमें तीन भाग डिवाइड की हूँ। ये देख लीजिए, कान के पास का थोड़ा सा मैं सेक्शन निकाली हूँ और कॉम करके अच्छे से नीचे जीरो डिग्री पे पहले ए डेढ़ इंच मैं कटिंग की हूँ, ठीक है। इनको थोड़ा सा स्टेप मैं दूसरे तरीके से दी हूँ ताकि और दूर से अच्छा दिखे और बांसुली को दिखे। तो मैं जीरो डिग्री पे कटिंग की हूँ, फिर फोर्टी फाइव डिग्री पे हाफ इंच, फिर उसको नाइन्टी डिग्री पर मैं ले जाके कट की हूँ। तो आप देखें फ्रेंड्स, मैं फर्स्ट कटिंग कैसे की हूँ। फिर ये देखिए तीन भाग में मैं डिवाइड की हूँ और तीन भाग में डिवाइड है। ये बीच वाला सेक्शन जो है ना, साइड का जो कटिंग मैं की हूँ उसी से गाइडलाइन थोड़ा सा मैं ले लूँगी और नीचे जीरो डिग्री पर जो कटिंग मैं ली हूँ वहीं से नीचे से डेढ़ इंच यदि आप काटते हैं, डेढ़ इंच ऊपर तो डेढ़ इंच ही काटना है, एक इंच यदि काटते हैं तो एक इंच ही काटना है, दो इंच काटना है तो दो इंच। फ्रेंड्स बिल्कुल इक्वल स्टेप कटिंग आना चाहिए। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स आ, आ, कितना खूबसूरत लेयर दिख रहा है। और ये देख लीजिए साइड का साइड का मैं जो आ, कटिंग हुआ है उसी में से हाँ, थोड़ा सा बाल मैं ले ली हूँ और नीचे डिग्री नीचे जीरो डिग्री पे हा, हाफ डेढ़ इंच ऊपर हाफ इंच कटिंग की हूँ। फिर उसको thirty five forty five degree पे मैं ले, ले गई हूँ और हाफ इंच कटिंग कर दी हूँ। फिर इसको नाइन्टी डिग्री पे ले गई हूँ और हाफ इंच कटिंग कर दी हूँ। तो आप देख सकते हैं इनका कितना खूबसूरत लेयर आ रहा है नीचे से ऊपर तक, आप खुद देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स हमारे यदि बताने का तरीका आपको अच्छा लग रहा है तो please like subscribe my channel और शेयर अपने फ्रेंड के साथ भी आप शेयर कर सकते हैं ताकि कोई भी घर बैठे आसानी से सीख सकता है। तो नीचे का हो गया कटिंग, फिर ऊपर वाला बॉक्स को मैं निकाली हूँ और नीचे से डेढ़ इंच ऊपर कटिंग करना है, ठीक है। नीचे से डेढ़ इंच आप देख सकते हैं, डेढ़ इंच ऊपर कटिंग करना है। उसके बाद ले जाना है फ्रेंड्स फोर्टी फाइव डिग्री पर, 45 डिग्री पर ले जाना है, हाफ इंच कटिंग करना है। फिर इसको 90 डिग्री पर ले जाना है और हाफ इंच कट कर देना है। तो आप देख सकते हैं ये कटिंग हो गया है और हमारा नीचे से स्टेप भी आपको दिख रहा होगा, लेयर वाइज लेयर दिख रहा है। और फ्रेंड्स इसको भी थ्री पार्ट में डिवाइड कर देंगे। थ्री पार्ट में डिवाइड करने से अच्छा आ, मतलब थोड़ा थोड़ा बाल रहता है तो आसानी से कटता है। तो नीचे से फिर डेढ़ इंच ऊपर कटिंग करेंगे। जो भी साइड का मैं थोड़ा सा बाल ले लूँगी क्योंकि वो हमारा गाइडलाइन हो जाएगा। फिर ऊपर ले जाएंगे उसको 45 डिग्री पर हाफ इंच कटिंग कर देंगे। फिर उसको पूरे कॉम करने के बाद ऊपर ले जाएंगे 90 डिग्री पे, फिर मैं कट कर दूंगी। फिर आप देख सकते हैं इनका लेयर कितना खूबसूरत लग रहा है फ्रेंड्स, बिना सेट किए हुए इनमें इतना खूबसूरत कटिंग आता है ना फ्रेंड्स, बहुत अच्छा लगता है कटिंग करने में भी बहुत अच्छा लगता है क्योंकि कटिंग जैसा कटिंग करो वैसा बाल मिल जाए तो बहुत ही खूबसूरत कटिंग होता है। तो आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा बताने का हमारा तरीका कैसा लगा आपको, और और क्या क्या आपको हेयर कटिंग में सीखना है आप कमेंट सेक्शन में भी बता सकते हैं, और मैं कोशिश करूँगी वैसा वीडियो मैं डालने के लिए। वैसे तो मैं बहुत सारा वीडियो बॉय कट से लेके ब्लंट कट बहुत तरह का मैं वीडियो डाली हूँ अपने यूट्यूब चैनल पर, तो आप उसको जाके देख सकते हैं और सीख सकते हैं। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं हो गया। और ये आगे का बॉक्स एरिया है उसको मैं नीचे से हाफ इंच ऊपर कट कर दी हूँ। आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत लग रहा है, पूरा ऊपर तक स्टेप दिख रहा है। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं ये हो गया। फिर क्या करना है, बीच का बीच का जो मांग होता है निकाल लेना है, और इनको बिल्कुल फेस नहीं दिखाना था तो इसलिए, और ये आप देख सकते हैं बीच मांग कर लेना है, और ईयर ईयर के पास का ना पूरा ले लेना है। और उससे क्या होता है ना, लेने के बाद कॉम करना है अच्छे से, और वहाँ से मिलाते हुए हाफ इंच कटिंग कर देना है जो भी एक्स्ट्रा हेयर हो। उससे क्या होता है और खूबसूरत फ्रेंड्स आगे में ना बिल्कुल स्टेप दिखता है, बहुत खूबसूरत कटिंग आता है। तो आप देख सकते हैं आगे का भी जो ईयर ईयर टू ईयर जो लिए हैं ना उतना लिए हैं, और फिर उसको भी 35 डिग्री पे कटिंग किए हैं, और उसको 90 डिग्री पे भी आप कट कर सकते हो। तो देख सकते हैं आप एक तरफ का हो गया। उससे क्या होता है ना स्टेप बाय स्टेप आगे में भी बहुत अच्छा दिखता है। तो आप देख सकते हैं आगे का फिर दूसरे तरफ के मैं आगे का ली हूँ, वही उसी तरह जितना मतलब उस तरफ का ली हूँ उसी तरह इस तरफ का भी मैं ली हूँ। तो आप देख सकते हैं अच्छे से कॉम करना है, नीचे से हाफ इंच कटिंग कर देना है, जो भी एक्स्ट्रा हेयर लगे उसको कट करके निकाल देना है। उसके बाद फिर अच्छे से कॉम करना है फ्रेंड्स, दो फिंगर में फंसाना है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा से कॉम हो रहा है। फिर इसको नाइन्टी नाइन्टी डिग्री पे ले जाके हाफ इंच कट कर देना है। तो ये वीडियो I hope कि इस वीडियो से आप बहुत सीखेंगे और आपको भी बहुत अच्छा लगेगा ये कटिंग। आपको, आप पूरा लास्ट तक आप ज़रूर देखिए तो आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये हेयर कटिंग कैसा हुआ है। और मेरा हेयर कटिंग फ्रेंड्स बहुत अच्छा होता है, काफ़ी लोग बोलते हैं और बहुत दूर दूर से आते हैं हेयर कटिंग हमसे करवाने, और काफ़ी तारीफ़ करते हैं। मैं खुद से तारीफ़ नहीं कर रही हूँ, ये हकीकत है और मुझे भी ऐसा लगता है कि नहीं नहीं मैं बहुत अच्छा कटिंग करती हूँ। I hope कि सारे जो भी है ब्यूटिशियन अच्छा ही करती है, ऐसा नहीं है सब अच्छे करते हैं, लेकिन हाँ अच्छे प्रैक्टिस बहुत दिन का रहता है तो और अच्छा कटिंग होता है, क्योंकि कटिंग तो बहुत तरह का होता है ना, तो किसके बाल पे कैसा कट होना चाहिए, जो एक्सपीरियंस जिसको रहता है ना वो समझ जाता है कि सब पे सब कटिंग नहीं जाता है। तो उम्मीद करती हूँ कि जो काफ़ी दिन से पार्लर चला रहे हैं उनको काफ़ी अच्छा आता है। बिगनर्स में थोड़ा दिक्कत होता है फ्रेंड्स, वो लोग को थोड़ा कैंची पकड़ने में चाहे चलाने में डर सा रहता है। जिसको प्रैक्टिस रहता है उसको कोई डर नहीं रहता। मेरे को तो बिल्कुल डर नहीं है और नहीं होता है। मैं तो इतना मतलब मेरा रहता है कि किस बाल पे कैसा कटिंग होना चाहिए, मैं तो आंख बंद करके भी काट सकती हूँ। मुझे, मैं तारीफ़ नहीं कर रही हूँ, लेकिन रियलिटी यही है और मुझे अच्छा लगता है। किसी किसी का बाल अच्छा होता है तो उस पर अच्छा कटिंग होता है तो मुझे बहुत मज़ा आता है। किसी का आईब्रो बहुत अच्छा हो बनता है तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि फ्रेंड्स मेरा यही हॉबी है लोगों के सुंदर बनाना। <laughs> बेशक सुंदर नहीं हूँ लेकिन मुझे अच्छा लगता है लोगों का मतलब काम करना और अच्छे से करना मुझे बहुत अच्छा लगता है। किसी किसी के हेयर बहुत अच्छे होते हैं तो मुझे मज़ा आता है हेयर कटिंग करने में। इनका काफ़ी खूबसूरत था और मैं इसलिए इनका वीडियो मैं बनाई हूँ। आप देख सकते हैं बिना सेटिंग का ये कैसा लग रहा है और कितना खूबसूरत कटिंग आया है। तो फ्रेंड्स वीडियो यदि हमारा अच्छा लगे तो please like subscribe and share और प्लीज़ my channel support कीजिए। फ्रेंड्स मैं आपके लिए बहुत कोशिश करूँगी अच्छे अच्छे वीडियो लाने के लिए। रिबॉन्डिंग, स्मूथनिंग सब चीज़ का वीडियो डाला हुआ है, तो फ्रेंड्स आप भी जाके वहाँ सीख सकते हैं। और हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब।